नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है दो अक्टूबर, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती आज। इस दिन जारी होगा एस टी ई टी का रिजल्ट। बिहार के इन बीस जिलों में बनेगी ग्रामीण सड़कें। अतिथि शिक्षकों को योगदान नहीं दिलवाने पर एजेंसी के खिलाफ होगी कार्रवाई। क्रिस गेल ने बताया वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के सेमीफाइनल में पहुंचने वाली चार टीमों के नाम। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। ई एस I C में एक हजार अड़तीस रिक्त पदों पर निकली भर्ती। कर्मचारी राज्य बीमा निगम की ओर से विभिन्न राज्यों में पैरामेडिकल एवं नर्सिंग स्टाफ के ग्रुप सी के अंतर्गत कुल एक हजार अड़तीस रिक्त पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे लोग जो इसके लिए आवेदन करने के इच्छुक हैं वह ई एस I C की आधिकारिक website E S I C dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख तीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न पदों के लिए विभिन्न योग्यता निर्धारित की गई है। ऐसे में उम्मीदवार इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी की गई अधिसूचना को देख सकते हैं। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती आज। आज यानी कि दो अक्टूबर को सत्य अहिंसा का पाठ पढ़ाकर अंग्रेजों की नाक में दम करने वाले हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और देश के पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का जन्मदिन है। मालूम हो कि एक ओर जहां अंग्रेजों को भारत से खदेड़ने में महात्मा गांधी की ओर से चलाए गए सत्याग्रह जन आंदोलन की बड़ी भूमिका बताई जाती है, तो वहीं दूसरी ओर भारत के स्वतंत्रता संग्राम में लाल बहादुर शास्त्री का भी महत्वपूर्ण योगदान बताया जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पंद्रह जून दो हज़ार सात को संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा दो अक्टूबर की तारीख को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाने का प्रस्ताव पारित किया गया था। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के कार्यों तथा विचारों ने देश की स्वतंत्रता और इसके बाद आजाद भारत को आकार देने में बड़ी भूमिका निभाई। वहीं पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान जय जवान जय किसान का नारा देकर भारतीय स्वाभिमान और संप्रभुता की रक्षा करने में अहम योगदान दिया गया था। इस दिन जारी होगा एस टी ई टी का रिजल्ट। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि एस टी ई टी दो हज़ार तेईस में भाग लिया था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा दो हज़ार तेईस का रिजल्ट तीन अक्टूबर को जारी किया जाने वाला है। ऐसे में इस रिजल्ट के जारी होने के बाद अभ्यर्थी अपना नतीजा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के आधिकारिक website B S E B S T E T dot com पर जाकर अपने रोल नंबर समेत अन्य डिटेल्स को भरते हुए अपने रिजल्ट को देख सकते हैं। मालूम हो कि इससे पहले बिहार बोर्ड के द्वारा एस टी ई टी दो हज़ार तेईस के सभी विषयों के आंसर की जारी कर दी गई है और साथ ही आपत्तियां भी ली जा चुकी हैं। बता दें कि यह परीक्षा चार सितंबर से पाँच सितंबर दो हज़ार तेईस तक आयोजित की गई थी, जिसमें पचास फीसदी सामान्य, पैंतालीस दशमलव पाँच फीसदी पिछड़ा वर्ग, बयालीस दशमलव पाँच फीसदी अत्यंत पिछड़ा वर्ग, चालीस फीसदी एस सी एस टी दिव्यांग और महिलाओं के लिए मार्क्स तय किए गए हैं।
Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे रविंद्र किशोर सिन्हा के बारे में। रविंद्र किशोर सिन्हा, जिन्हें आर के सिन्हा के नाम से भी जाना जाता है, एक भारतीय अरबपति व्यवसायी, राजनीतिज्ञ और पत्रकार हैं। वह भारत और ऑस्ट्रेलिया में एक निजी सुरक्षा प्रदाता सिक्योरिटी एंड इंटेलिजेंस सर्विसेज के संस्थापक हैं। इन्होंने राजनीति विज्ञान और कानून से स्नातक किया है और उन्होंने अपना करियर एक पत्रकार के रूप में शुरू किया था। उन्होंने उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद सेवानिवृत्त सैनिकों की मदद के लिए सुरक्षा और खुफिया सेवाएं बनाई। आर के सिन्हा को दो हज़ार चौदह में भारतीय उच्च सदन में संसद सदस्य के रूप में भारतीय जनता पार्टी द्वारा बिहार राज्य का प्रतिनिधित्व करने के लिए राज्यसभा के लिए चुना गया था। नवंबर दो हज़ार सत्रह में International Consortium of Investigative Journalism द्वारा की गई एक जांच में उनका नाम पैराडाइज पेपर्स में नामित राजनेताओं की सूची में उद्धत किया गया था, जहां उन्हें क्लीन चिट और बिना किसी कानूनी समस्या से पाया गया था। बिहार के इन बीस जिलों में बनेगी ग्रामीण सड़कें। बिहार में मार्च दो हज़ार चौबीस तक मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना के तहत राज्य के करीब सात हज़ार दो सौ नौ बसावटों या टोलों को करीब आठ हज़ार दो सौ तिरासी किलोमीटर लंबाई की सड़कों से जोड़ा जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत राज्य के जिन जिलों में सड़कों का निर्माण किया जाएगा उसमें बिहार की राजधानी patna, अररिया, kishanganj, muzaffarpur, katihar, madhepura, jamui, गया, भागलपुर, purnea और madhubani जिला मुख्य रूप से शामिल है। मालूम हो कि इन सड़कों के निर्माण का मकसद राज्य के छोटे टोलों और बसावटों को सड़क संपर्क उपलब्ध करवाना है। बता दें कि इससे पहले भी ऐसे करीब तीन हजार नौ सौ सतहत्तर किलोमीटर लंबाई में करीब चार हजार छह सौ तिरालीस बसावटों और टोलों की सड़क संपर्कता दी जा चुकी है। इसके अलावा बिहार के लोगों के लिए एक और खुशखबरी है। मालूम हो कि पंचायत में छोटी बड़ी लगभग छह सौ योजनाओं पर अक्टूबर के दूसरे सप्ताह में काम शुरू किए जाने की संभावना है, जिसमें नली गली का निर्माण, पी सी सी सड़क का निर्माण, आहार पैन की उड़ाही सहित अन्य काम शामिल होंगे। मिशन इंद्रधनुष पाँच दशमलव शून्य के दूसरे राउंड को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने जारी किया निर्देश। नौ अक्टूबर से प्रदेश में टीकाकरण से वंचित बच्चों और गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की पहल पर मिशन इंद्रधनुष पाँच दशमलव शून्य का दूसरा राउंड शुरू होने वाला है। ऐसे में इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग के द्वारा सभी जिलों के सिविल सर्जन और जिलाधिकारी को निर्देश जारी कर दिए गए हैं, जिसके तहत यह कहा गया है कि वह मिशन इंद्रधनुष पाँच दशमलव शून्य के लिए व्यापक तैयारियां रखे और इसका प्रचार प्रसार भी करे। बता दें कि वैसे बच्चे या गर्भवती महिलाएं जो टीकाकरण से वंचित रह गई हैं, वह आशा के सहयोग से you win app पर टीकाकरण के पहले अपना पंजीयन करा सकती हैं। मालूम हो कि इस मिशन के पहले राउंड के तहत राज्य में शून्य से पाँच वर्ष तक के कुल तीन लाख से अधिक बच्चों और अठहत्तर हजार पाँच सौ उनतीस से अधिक गर्भवती महिलाओं का टीकाकरण किया जा चुका है। वहीं अब केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की पहल पर इसका दूसरा राउंड शुरू होने वाला है।
निजी I T I में नामांकन अब इस दिन तक। केंद्र सरकार के अधीन प्रशिक्षण एवं महानिदेशालय के द्वारा राज्य की निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में अब नामांकन लेने की तारीख को बढ़ाते हुए दस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक कर दिया गया है। बता दें कि राज्य में निजी I T I में कुल एक लाख तैंतीस हजार पाँच सौ छियासठ सीटों में से करीब सैंतीस हजार सीटें खाली रह गई हैं, जिसको देखते हुए इन खाली सीटों पर नामांकन करवाने के लिए तारीख बढ़ाई गई है। ऐसे में वे विद्यार्थी जिन्होंने अब तक अपना नामांकन नहीं करवाया है वह बिहार के निजी I T I में दस अक्टूबर तक अपना नामांकन करवा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रशिक्षण महानिदेशालय के इस निर्णय का बिहार राज्य प्राइवेट I T I प्रगतिशील संघ के द्वारा स्वागत किया गया है। नियुक्ति से पहले ही महिला काउंसलर के परिणाम हुए रद्द। महिला काउंसलर का परिणाम नियुक्ति से पहले ही रद्द कर दिया गया है। अब दोबारा इसकी प्रक्रिया शुरू होगी। बता दें कि महिला काउंसलर की नियुक्ति राज्य के थानों में महिला विशेष कोषांग के तहत की जानी है। उन्नीस मई दो हज़ार तेईस तक अंतिम परीक्षाफल प्रकाशित हुए थे। अब आवेदन की तिथि भी जल्द ही जारी होगी। समाज कल्याण विभाग की तरफ से महिला काउंसलर को रखने की वैकेंसी निकाली गई थी। तीन स्तरों पर नियुक्ति प्रक्रिया महिला एवं बाल विकास निगम के तरफ से की गई है। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता समाजशास्त्र, मनोविज्ञान और कानूनी के क्षेत्र में स्नातक, साथ ही दो सालों का अनुभव होना अनिवार्य मांगा गया था। अब नए बिजली कनेक्शन पर स्मार्ट प्रीपेड मीटर उपलब्ध करवाएगी कंपनी। यूनिवर्सल स्मार्ट मीटरिंग की व्यवस्था अब शहरी और ग्रामीण दोनों ही क्षेत्रों में बिजली कंपनी द्वारा शुरू की गई है। अब स्मार्ट प्रीपेड मीटर नए कनेक्शन लेने पर बिजली कंपनी द्वारा ही उपलब्ध करवाई जाएगी। बिजली कंपनी के आधिकारिक सूचना के अनुसार स्मार्ट प्रीपेड मीटर को लेकर अब किसी तरह की दिक्कत नहीं है। आधा दर्जन नई कंपनियों की सेवा South Bihar Power Distribution Company Limited तथा North Bihar Power Distribution Company Limited को उपलब्ध हो गई है। सभी का टारगेट भी तय है। इस वजह से स्मार्ट प्रीपेड मीटर को लेकर किसी तरह की दिक्कत नहीं है। बता दें कि बिहार में अब तक सबसे अधिक स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाए गए हैं। हालांकि लक्ष्य अभी पूरा नहीं हुआ है। अतिथि शिक्षकों को योगदान नहीं दिलवाने पर एजेंसी के खिलाफ होगी कार्रवाई। अतिथि शिक्षकों को अब जल्द से जल्द माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में योगदान करवाना होगा। इसके लिए नौ अक्टूबर तक का समय एजेंसी को patna के डी ई ओ कार्यालय के तरफ से दिया गया है। स्कूलों में विषयवार शिक्षकों की कमी देखी जा रही थी, इसलिए सभी जिलों में एजेंसी के माध्यम से शिक्षकों को रखने के निर्देश शिक्षा विभाग द्वारा दिए गए थे। हालांकि इस मामले में एजेंसी द्वारा लापरवाही बरती गई। फिर तीस सितंबर को ही पत्र निकालकर patna जिला शिक्षा कार्यालय द्वारा एजेंसी को कहा गया है कि अतिथि शिक्षक का योगदान दिलाई जाए। यदि एजेंसी ऐसा नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे आदि चित्रगुप्त मंदिर के बारे में। आदि चित्रगुप्त मंदिर patna के नौजर घाट के पास स्थित अति प्राचीन मंदिरों में से एक है। इस मंदिर का कायस्थ धाम के नाम से भी जाना जाता है, जहां विशेषकर कायस्थ जाति के लोग भगवान चित्रगुप्त को अपना कुल देवता मानते हैं। इस मंदिर की भव्यता देखने लायक है और यह वास्तुकला की उत्कृष्टता को दर्शाता है। आदि चित्रगुप्त मंदिर में भगवान चित्रगुप्त की सोलहवीं शताब्दी की काले बेसाल्ट पत्थर की मूर्ति है। डिजाइन और रेखा चित्रों से मंदिर बहुत सुंदर दिखता है। अंदर कलम और स्याही के बर्तन के साथ भगवान चित्रगुप्त की एक मूर्ति है। इस मंदिर में चित्रगुप्त पूजा पूरे उत्साह के साथ मनाई जाती है और इस खास दिन पर मंदिर को अच्छे से सजाया जाता है। यह मंदिर पूर्ण आस्था का केंद्र है और यहाँ अवश्य जाना चाहिए।
बी पी एस सी की तैयारी कर रहे बच्चों को लेकर खान सर ने कही ये बात। शिक्षा के क्षेत्र में खान सर एक प्रसिद्ध नाम है। अभी हाल में ही खान सर ने बी पी एस सी के उनहत्तरवीं प्री और मेंस परीक्षा को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि बी पी एस सी छात्रों के बीच नहीं रहता, हम लोग छात्रों के बीच रहते हैं। हम लोग उनकी भावनाओं और समस्याओं को समझते हैं। एक स्टूडेंट का जब तक प्री का रिजल्ट नहीं आता तब तक वह पूरी तरह से मेंस की तैयारी नहीं करता। आज यदि एग्जाम देकर लौटे फिर अगले ही दिन परीक्षा की तैयारी में लग जाए तो यह संभव नहीं। बहुत से बच्चे पार्ट टाइम जॉब भी या मजदूरी भी करते हैं, उनके पास तैयारी के लिए समय नहीं है, इसलिए बी पी एस सी को कुछ करना चाहिए। रिटायर के बाद भी वेतन व पेंशन ले रहे विश्वविद्यालय के पदाधिकारियों की बढ़ेगी मुश्किलें। विश्वविद्यालयों में अब उन कार्यरत पदाधिकारियों से वसूली की जाएगी जो रिटायर होने के बाद भी वेतन और पेंशन की पूरी राशि ले रहे हैं। ऐसे पदाधिकारियों से शिक्षा विभाग वसूली करने की पूरी तैयारी कर रहा है। विश्वविद्यालय को इस संबंध में अब निर्देश भी दिए जा चुके हैं। बता दें कि वेतन से पेंशन की राशि घटाकर रिटायर अधिकारियों को नियुक्त होने के बाद पैसे दिए जाने हैं। बावजूद इसके नियुक्त वित्तीय परामर्शी एवं वित्त पदाधिकारी कई विश्वविद्यालयों में सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से दस जुलाई दो हजार पंद्रह के संकल्प के तहत ऐसा नहीं कर रहे हैं, जिसके बाद शिक्षा विभाग इनसे वसूली की योजना बना रही है। बांका में एक सौ अस्सी लीटर जब्त हुए विदेशी शराब। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी के बावजूद भी अक्सर शराब के तस्करी के मामले सामने आते रहते हैं। अब इसी बीच बांका के पुलिस द्वारा शराब तस्करी को लेकर बड़ी कार्रवाई की गई है। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक चांदन पुलिस ने संध्या गश्ती के दौरान देखा कि वेस्ट बंगाल नंबर प्लेट की गाड़ी झारखंड से आ रही है। इस दौरान पुलिस को शक हुआ, जिस वजह से पुलिस ने इशारा कर उस गाड़ी को रोकने की कोशिश की, लेकिन ड्राइवर पुलिस को अनदेखा कर गाड़ी को तेज गति से भगाने लगा। ऐसे में पुलिस के शक और बढ़ा, जिसके बाद पुलिस ने गाड़ी का पीछा कर उसे पकड़ लिया। इस दौरान लगभग एक सौ अस्सी लीटर विदेशी शराब जब्त किए गए हैं। शराब और गाड़ी तो जब्त हो गए, लेकिन ड्राइवर अंधेरे का फायदा उठाकर फरार हो गया। बिहार में बारिश को लेकर अलर्ट जारी। बिहार में इन दिनों हो रही बारिश से लोगों को गर्मी से काफी राहत मिली है। इसी कड़ी में अगर हम आज यानी कि दो अक्टूबर के मौसम की बात करें तो मौसम विभाग के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज राज्य के अधिकांश जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना जताई गई है। इसके अलावा kaimur, rohtas, औरंगाबाद, पश्चिम चंपारण और बक्सर जिलों के एक या दो स्थानों में बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। बता दें कि इन इलाकों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं इसके अलावा पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, siwan, saran, भोजपुर, patna, अरवल, भागलपुर, बांका, jamui, katihar और purnea जिलों के एक या दो स्थानों में भारी बारिश की संभावना है और इन जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस तरह की स्थिति राज्य में पाँच अक्टूबर दो हजार तेईस तक बने रहने की संभावना जताई गई है। तीन अक्टूबर को भी लेकर राज्य के कई जिलों में वज्रपात और मेघगर्जन की संभावना जताई गई है। patna के हर चौक चौराहों पर देख सकेंगे क्रिकेट विश्व कप। क्रिकेट विश्व कप पाँच अक्टूबर से शुरू होने वाला है, जिसका क्रिकेट फैंस काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। ऐसे में अब बिहार की राजधानी patna में जिला प्रशासन के द्वारा क्रिकेट प्रेमियों को एक बड़ा तोहफा दिया गया है।
दरअसल अब आप patna में क्रिकेट विश्व कप का लाइव प्रसारण देख सकेंगे। इसके लिए जिला प्रशासन की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि इसको लेकर शहर के अलग अलग पंद्रह स्थानों पर वी एम डी बोर्ड यानी कि वेरिएबल मैसेज डिस्प्ले बोर्ड लगाए गए हैं, जो कि patna स्मार्ट सिटी परियोजना के इंटीग्रेटेड कमांड कंट्रोल सेंटर के तहत लगाया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि patna में जिन पंद्रह जगहों पर वी एम डी बोर्ड लगाए गए हैं उनमें जे पी गोलंबर, रूपसपुर पुल के समीप कारगिल चौक, जू गेट नंबर एक, प्रमंडलीय आयुक्त कार्यालय के समीप पटेल गोलंबर, AIIMS Patna, income tax चौराहा, अटल पथ दीघा गोलंबर, दानापुर रेलवे स्टेशन, गुरु गोविंद सिंह पथ, बोरिंग रोड चौराहा, नया सचिवालय, लोहिया चक्र पथ, कंकड़बाग मेन रोड शामिल है। अब कोई इलेक्शन नहीं लड़ेंगे बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री मांझी। एक तरफ जहां दो हज़ार चौबीस में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों ने अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी है, तो वहीं दूसरी तरफ हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के संस्थापक और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा चुनाव न लड़ने की घोषणा कर दी गई है। उन्होंने कहा कि अब वह चुनाव नहीं लड़ेंगे और पचहत्तर साल से अधिक उम्र के किसी भी व्यक्ति को चुनाव नहीं लड़ना चाहिए। ऐसे में मैं अब उनासी साल का हूं और अगर मैं चुनाव लड़ता हूं तो यह मेरे सिद्धांत के खिलाफ हो जाएगा, इसलिए अब मुझे किसी भी तरह का कोई चुनाव नहीं लड़ना। इसके अलावा जीतन राम मांझी के द्वारा संसद में मनोज झा के द्वारा ठाकुर पर दिए विवादित बयान पर कहा गया कि मनोज झा ने कोई विवादित बयान नहीं दिया है, उन्होंने कुछ भी गलत नहीं कहा और उन्होंने किसी जाति विशेष पर कोई टिप्पणी नहीं की है। इसके साथ उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर कहा कि लालू यादव और तेजस्वी यादव उन्हें पहले ही पलटू राम कह चुके हैं। कोई उन्हें पलटू चाचा कहता है तो कोई उन्हें पलटू भाई कहता है। नीतीश कुमार का नया पदनाम पलटू राम है, इसलिए अब वह कब पलटी मारेंगे वह कोई बता नहीं सकता। राजद के लॉलीपॉप पर सम्राट चौधरी का बयान। बिहार में इन दिनों लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पी एम उम्मीदवारी को लेकर बयानबाजी का दौर चल रहा है। इसी कड़ी में अब एक बार फिर से बी जे पी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसने का काम किया गया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार ने राजद के लॉलीपॉप के लालच में आकर एन डी ए को छोड़ा, लेकिन अब उन्हें पी एम उम्मीदवार तो क्या टोला संयोजक भी नहीं बनाया जा रहा। सम्राट चौधरी ने कहा कि नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री कौन बना सकता है। उन्होंने केवल नीतीश कुमार ने सपना दिखाया है और वह एन डी ए छोड़कर चले गए। नीतीश कुमार एक गैंग चला रहे हैं, लेकिन अब उनके गैंग का भंडाफोड़ हो गया है। मालूम हो कि बीते दिनों आर जे डी विधायक भाई वीरेंद्र के द्वारा कहा गया था कि नीतीश कुमार में एक प्रधानमंत्री के सभी गुण मौजूद हैं। क्रिस गेल ने बताया वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के सेमीफाइनल में पहुंचने वाली चार टीमों के नाम। पांच अक्टूबर से विश्व कप दो हज़ार तेईस की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में इसको लेकर क्रिकेट प्रेमियों के बीच काफी उत्साह का माहौल बना हुआ है। बता दें कि इसी कड़ी में अब वेस्टइंडीज के दिग्गज बल्लेबाज क्रिस गेल के द्वारा स्टार स्पोर्ट्स के शो पर बातचीत करते हुए यह बताया गया है कि वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के सेमीफाइनल में पहुंचने वाली चार टीमें कौन सी होंगी।
उन्होंने कहा कि उनके हिसाब से वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के सेमीफाइनल में क्रिकेट में दमदार रिकॉर्ड और घरेलू परिस्थितियों को देखते हुए पहला नाम भारत है, तो वहीं दूसरा नाम पाकिस्तान की टीम की होगी जो अंतिम चार में जगह बनाने में सफल रहेगी। इसके अलावा डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड भी एक बार फिर से सेमीफाइनल में तक का सफर तय करने में सफल हो सकती है और साथ ही चौथी टीम के रूप में सेमीफाइनल तक का सफर तय करने वाला टीम ऑस्ट्रेलिया होगा। बिहार के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। श्याम प्रसाद मुखर्जी ने भारतीय जनसंघ की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में की। सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ बावन में हुई। बंबई में शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का गठन उन्नीस सौ इकसठ में हुआ। बिहार के प्रमुख गांधीवादी रचनात्मक कार्यकर्ता और स्वतंत्रता सेनानी प्रजापति मिश्र का जन्म अठारह सौ अंठानवे में हुआ। भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का जन्म उन्नीस सौ चार में हुआ। प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक तपन सिन्हा का जन्म उन्नीस सौ चौबीस में हुआ। हिंदी के प्रसिद्ध नाटककार तथा सिनेमा कथा लेखक शंकर श्रेष्ठ का जन्म उन्नीस सौ तैंतीस में हुआ। प्रसिद्ध फिल्म अभिनेत्री आशा पारेख का जन्म उन्नीस सौ बयालीस में हुआ। भारतीय महिला हॉकी टीम की पूर्व कप्तान प्रीतम सिवाच का जन्म उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ। अशोक चक्र से सम्मानित भारतीय सेना के जाबाज सैनिक हंगपन दादा का जन्म उन्नीस सौ उन्यासी में हुआ। भारत की एक प्रख्यात गांधीवादी स्वतंत्रता सेनानी और एक सामाजिक कार्यकर्ता राजकुमारी अमृत कौर का निधन उन्नीस सौ चौसठ में हुआ। विख्यात चित्रकार राजा रवि वर्मा का निधन उन्नीस सौ छह में हुआ। भारत रत्न सम्मानित स्वतंत्रता सेनानी राजनेता तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के के अमराज। वालकर में आज हम बात करेंगे भारतीय रिजर्व बैंक के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे भारतीय रिजर्व बैंक के बारे में। दरअसल पी आई बी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक विदेशी मुद्रा रूपांतरण शुल्क के रूप में संतावन हजार दो सौ रुपए के भुगतान के लिए कथित तौर पर भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी की गई एक रसीद सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। पी आई बी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह रसीद नकली है, आर बी आई ऐसी कोई रसीद जारी नहीं करता है। जीमेल में ये फीचर होने वाला है बंद। हम में से बहुत से लोग जीमेल का यूज करते हैं। बहुत से लोगों के पास फास्ट इंटरनेट की सुविधा भी नहीं होगी, लेकिन वो स्लो इंटरनेट पर भी अपना जीमेल अकाउंट एक्सेस कर लेते होंगे। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि जीमेल बहुत जल्द ही अपने एक फीचर को बंद करने जा रहा है, जिससे आप जीमेल के जीमेल वर्जन को ओपन नहीं कर सकेंगे। इसलिए अगर आप भी जीमेल को यूज करते हैं तो अब आपको भी फास्ट इंटरनेट की जरूरत होगी, क्योंकि H T M L version के बाद होने के बाद आप जीमेल के स्टैंडर्ड वर्जन को ही ओपन कर सकेंगे। The register की हालिया रिपोर्ट के अनुसार जब टेक दिग्गज जीमेल से इसके बारे में सवाल पूछा गया तो उसके प्रवक्ता ने बताया कि जीमेल का H T M L view Gmail के सभी फीचर्स को नहीं दिखाता, जिसमें स्पेलिंग चेकर, कीबोर्ड शॉर्टकट आदि शामिल है। वहीं जीमेल के H T M L version को जब क्रोम इंस्पेक्ट के नेटवर्क पर लोड किया तो इसमें बारह सौ मिली सेकेंड का समय लगा, जबकि जीमेल के स्टैंडर्ड वर्जन को लोड होने में केवल सात सौ मिली सेकेंड का समय लगा।
पृथ्वी से इतनी दूर पहुंचा आदित्य एल वन। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर पोस्ट कर भारत का सौर मिशन आदित्य एल एक को लेकर जानकारी दी गई है। अंतरिक्ष यान पृथ्वी के प्रभाव क्षेत्र से सफलतापूर्वक बचकर पृथ्वी से नौ दशमलव दो लाख किलोमीटर से अधिक की दूरी तय कर चुका है। अब यह सन अर्थ लैग्रेंज पॉइंट एक एल एक की ओर अपना रास्ता तलाश रहा है। यह लगातार दूसरी बार है जब इसरो किसी अंतरिक्ष यान को पृथ्वी के प्रभाव क्षेत्र के बाहर भेज सका। पहली बार मंगल ऑर्बिटर मिशन के साथ ऐसा करने में सफलता मिली थी। ट्रेन में एसी बोगी का नहीं चल रहा एसी तो ऐसे मिलेगा रिफंड। देश के कई लोग यात्रा के लिए ट्रेन पर निर्भर रहते हैं। ऐसे में रेलवे भी अपने तरफ से यात्रियों को कई तरह की सुविधा देते रहता है। रेलवे द्वारा यात्रा को लेकर भी कई तरह के नियम कानून बनाए जाते हैं ताकि यात्रियों को किसी तरह की परेशानी का सामना न करना पड़े। आज हम आपको रेलवे के एक ऐसे ही नियम के बारे में बताएंगे जिसके बारे में शायद आप में से कई लोगों को न भी पता हो। दरअसल जब भी आप ट्रेन के एसी बोगी में सफर करते हैं और यदि ट्रेन का एसी नहीं चल रहा हो तो ऐसी स्थिति में भारतीय रेलवे की तरफ से आपको रिफंड भी मिलता है। इसके लिए आपको टी टी से संपर्क करना होगा। फिर टी टी द्वारा आपको एक प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। फिर गंतव्य स्टेशन पर आप टी टी द्वारा मिले प्रमाण पत्र, किराए के अंतर का रिफंड और टिकट दिखाएं। फिर रेलवे द्वारा आपको रिफंड कर दिया जाएगा। अमिताभ बच्चन के इक्यासीवें जन्मदिन के पहले होगी उनकी यादगार वस्तुओं की नीलामी। ग्यारह अक्टूबर को भारतीय सिनेमा के शहंशाह अमिताभ बच्चन इक्यासी साल के हो जाएंगे। ऐसे में इस मौके को यादगार बनाया जा सके, इसको लेकर डेरिवाज एंड इवेस के द्वारा एक अनोखे ढंग से उनकी यादगार वस्तुओं के नीलामी के जरिए इस जश्न को मनाया जाने वाला है। बता दें कि इस नीलामी कार्यक्रम का शीर्षक बच्चनलिया है, जो कि पाँच और सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस के बीच निर्धारित किया जाएगा। ऐसे में इस नीलामी कार्यक्रम में अमिताभ बच्चन के जिन वस्तुओं की नीलामी की जाएगी उनमें प्रतिष्ठित फिल्म पोस्टर, तस्वीर, लॉबी कार्ड, शो कार्ड, तस्वीर, फिल्मी पुस्तिकाएं और मूल कलाकृतियां शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अमिताभ बच्चन ने अपने पांच दशक से अधिक लंबे करियर में कई ऐसे फिल्में दी हैं जिसे दर्शक कभी भूल नहीं सकते। ऐसे में यह कार्यक्रम उनके शानदार करियर को श्रद्धांजलि देने का भी काम करेगा। मालूम हो कि उन्होंने लगभग एक सौ तिरानवे फिल्मों में काम किया है। वहीं उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज्यादा है कि हर रविवार उनके फैन सुपरस्टार को देखने के लिए घर जलसा के बाहर इकट्ठा होते हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बी पी एस सी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एस एस सी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में किसको शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? Option A Oxford University, option B Harvard University, option C Aligarh Muslim University, option D Delhi विश्वविद्यालय।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। अगला सवाल, हाल ही में अट्ठाईस सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए विश्व रेबीज दिवस, ऑप्शन बी विश्व टी बी दिवस, ऑप्शन सी विश्व स्वास्थ्य दिवस, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए विश्व रेबीज दिवस। अगला सवाल, बिहार से होते हुए कितने रेलवे जोन की लाइन गुजरती है? ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी छह, ऑप्शन डी सात। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पांच। अगला सवाल, बरौनी स्थित हिंदुस्तान फर्टिलाइजर कॉरपोरेशन की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? ऑप्शन ए तीसरी, ऑप्शन बी चौथी, ऑप्शन सी पांचवी, ऑप्शन डी छठी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पांचवी। अगला सवाल, बिहार का कौन सा जिला सबसे अधिक सिंचाई क्षेत्र वाला है? Option A Sheikhpura, option B Jamui, option C Sheohar, option D Purnia. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए sheikhpura. बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है शिवम कुमार, अनवर करीम खान, राजेश कुमार, मोहम्मद फहीम, पवन सिंह, अवधेश कुमार, नियाज आलम, सुमन कुमार, सदुल्लाह पलवी, मंटू कुमार, जितेंद्र ठाकुर, नीरज कुमार यादव, राजीव कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, अतीक खान, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री के जयंती के उपलक्ष्य में आप क्या कहना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।